सो Guys, आप लोग में से बहुत सारे लोगों को ये चीज़ पता होगा कि भाई मेरी फेवरेट कोई चीज़ है जिससे मैं ऑडियो सुनना पसंद करता हूँ तो वो है नेक बैंड। एंड एक मेरे को बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग पार्ट लगता है नेक बैंड का और in general any Bluetooth device का कि भाई उसको बार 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 चार्ज करना पड़ता है। एंड उस चीज़ का सोल्यूशन लेके आ चुका है Boat, जो है हमारा ये Boat का boat rockerz trinity, जिसके अंदर हमको देखने को मिलता है 150 घंटे का playback, which is literally mind blowing. इतना ही नहीं, इसके अंदर हमको बहुत ही तगड़ा साउंड देखने को मिलता है। सारी चीजें आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is unboxing of this boAt Rockerz Trinity. So let's begin. So guys, सबसे पहले तो Unboxing देखते हैं। ओके Guys, सो ये है नेक बैंड का box, Rockerz Trinity, peerless play time up to 150 hours. 24 hours की बैटरी लाइफ आपको सिर्फ 10 मिनट के चार्जिंग पे देखने को मिल जाएगी। राइड और snooze easy adaptive fit, IPX5 की वाटर रेजिस्टेंस रेटिंग है, टैंगल फ्री केबल है, केबल होल्डर भी दिया हुआ है, ultra flexible, pocketable, light weight, dual pairing, live the sound. Let's quickly open this. Okay, तो सबसे पहले यहाँ पर हमको वही नेक बैंड हमारा मिल जाता है। ये है हमारा नेक बैंड Guys, बहुत ही ज्यादा फ्लेक्सिबल है और सच में बहुत ही ज्यादा पॉकेटेबल है, लाइक बहुत छोटा हो जाता है। बॉक्स के अंदर हमको यहाँ पर एक एक्स्ट्रा सैशे देखने को मिलता है, जिसमें यहाँ पर हमको एक USB type A to type C cable देखने को मिलती है। कुछ पेपर वर्क्स है, वही colourful paper works from Boat. Boat head का स्पीकर है। ये हमको कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स देखने को मिल जाते हैं, रबर वाले। ओके Guys, सो काफी टाइम से मैं इसको टेस्ट कर रहा हूँ एंड लिटरली मेरा माइंड ब्लो हो चुका है भाई। क्या मजबूत प्रोडक्ट बनाया भाई Boat ने, मजा आ गया, सच बता रहा हूँ। सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन की बात करते हैं। देखो जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, मतलब इस बार थोड़ा सा इन लोग ने फिलोसॉफी अपनी चेंज की है, क्योंकि ये सबसे LONGEST Battery Life वाला नेक बैंड है, तो इसकी वजह से इनको दो बैटरीज देना पड़ा। टोटल इसके अंदर 440 mAh की बैटरी है, मतलब दोनों मॉड्यूल के अंदर 220 mAh की बैटरी है सोचो। एंड इसकी वजह से जो मेन कंट्रोलर है वो बाहर हमको देखने को मिलता है। इसके अंदर हमको तीन बटन देखने को मिलता है, वॉल्यूम अप डाउन एंड बीच में मल्टी फंक्शन बटन देखने को मिल जाता है। एंड इसी के साइड में हमको यहाँ पर USB type C port भी देखने को मिलता है। इधर पे माइक्रोफोन है एंड इधर पे एक एलईडी लाइट देखने को मिल जाती है। एंड जो ये केबल है ये भी फ्लैट स्टाइल वाली है, काफी मजबूत केबल है, कॉर्नर वगैरह है, ये भी रीइंफोर्स्ड लग रहा है, तो टेंशन मेरे को यहाँ पर लगा नहीं। बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी लग रही है। जो ये वाला पार्ट है, ये वाला रबर काफी ज्यादा फ्लेक्सिबल है, तो मतलब देखो ऐसा एकदम इजीली आप इसको फोल्ड करके बैग में रख के कैरी कर सकते हो, आप इसको जेब में रख लो। और प्लस यहाँ पर हमको एक एक्स्ट्रा वायर का ऑर्गेनाइजर दिया हुआ है, जो आप लोग यहाँ पर देख रहे हो। तो इसको हम जैसे यहाँ पर मैंने गले में पहना एंड गले में पहनने का इसको समझ लो मैंने इसको एकदम ऊपर कर दिया एंड इसको मैंने कुछ इस तरह से लगा दिया। तो देखो कुछ इस तरह से एक बार लग गया ना तो सेफ्टी इसकी डबल ट्रिपल बढ़ जाएगी।
इसको खींच के निकाल सकते हो आप लोग। कुछ इस तरह से यहाँ पर दोनों केबल लग जाता है। बेसिकली केबल ऑर्गेनाइजर है, अगर आपको चाहिए तो आप यूज करो, नहीं चाहिए तो उसको निकाल दो। ओवरऑल बात करूँ तो उसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी लगी और ओवरऑल काफी लाइट वेट है, तो आपको ऐसा बल्कि सा फील नहीं होगा। ये मेरे को काफी अच्छा लगा। प्लस जो इसके ईयर मॉड्यूल्स है, जैसे आप लोग देख रहे हो, ये भी प्लास्टिक में बने हैं, मैट प्लास्टिक में ब्लैक कलर के, and it looks very nice to be honest. यहाँ पर Boat की ब्रांडिंग देखने को मिलती है एंड काफी अच्छे क्वालिटी के बने हुए हैं, ये काफी मस्त दिखते हैं, मेरे को अच्छा लगा ओवरऑल। एंड मैं काफी टाइम से इसको यूज कर रहा हूँ as a primary earphone of choice and I have to say they are very very comfortable. Like continuously मैंने कान में लगभग आठ से नौ घंटे तक के लगा के रखा था, कोई भी मेरे को इरिटेशन नहीं हुई, कोई भी इशू नहीं फेस हुआ, जो मेरे को काफी सही चीज लगी, लाइक बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल लगा। अब अगर मैं साउंड क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पर I am really really impress. Usually जो Boat के ईयरफोन्स आते थे उसके अंदर जो एकदम पंची बेस, जबरदस्त बेस वाला साउंड आता था, लेकिन ऐसे लोग भी हैं आज के डेट में दुनिया में जिनको बहुत ज्यादा बेस नहीं पसंद है, उनको थोड़ा सा वोकल ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको ऐसा सॉन्ग पसंद है, उनको पॉडकास्ट सुनना ज्यादा पसंद है जिसमें वोकल ज्यादा इंपॉर्टेंट है। स्पेशली जैसे मैं हूँ भाई, मैं बहुत ज्यादा पॉडकास्ट सुनता हूँ तो मुझे वोकल्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंड मेरे को ऐसे गाने सुनने हैं जिसमें हाई ज्यादा मैटर करता है एंड मिड ज्यादा मैटर करता है। बेस भी होना चाहिए लेकिन बहुत ज्यादा ओवर पावरिंग बेस मुझे नहीं पसंद आता है, पर्सनली बता रहा हूँ। बट जब मैं जिम करता हूँ तो मुझे बहुत ज्यादा ओवर पावरिंग बेस चाहिए, तो मेरे को दोनों चाहिए यहाँ पर, और वही चीज का सोल्यूशन यहाँ पर मेरे को देखने को मिल जाता है। क्योंकि जैसे आप लोग यहाँ पर ये बटन देख रहे हो बीच का, तो आप जैसे इसको दो बार टैप करते हो ना तो सिग्नेचर साउंड करके एक आवाज आती है इसके अंदर एंड then वो अपने प्रॉपर एकदम हैवी बेस वाले मोड में आता है। और अगर आपको बाजीगर जैसा सॉन्ग सुनना है जिसमें हैवी बेस होता है तो उसमें सिग्नेचर साउंड मजा आता है, मतलब उसमें सुनने में मजा आता है भाई, एकदम दमदार बेस देखने को मिल जाता है। लेकिन आपको केसरिया जैसा गाना सुनना है जिसमें वोकल ज्यादा प्रोनाउंस्ड है, जो हाई ज्यादा उठ के आते हैं, आपको मिड्स एंड हाई ज्यादा सुनना है और बेस भी होना चाहिए, बैलेंस साउंड सिग्नेचर चाहिए, तो आप इसको डबल टैप करोगे ना तो इसके अंदर आवाज आएगी बैलेंस मोड, मतलब वो बैलेंस मोड जैसे ऑन हो जाएगा ना, जो बेसिकली क्रिस्टल बायोनिक साउंड है, जो Boat की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है क्रिस्टल बायोनिक साउंड, उसमें शिफ्ट हो जाता है। एंड जो क्वालिटी है भाई, लिटरली जमीन आसमान का फर्क हो जाता है। जो क्लैरिटी वगैरह है वो बहुत ज्यादा इंप्रूव हो जाती है, एकदम नेक्स्ट लेवल। जो वोकल की क्लैरिटी है भाई मजेदार, मतलब लिटरली मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था उससे ज्यादा बेटर साउंड क्वालिटी हमको देखने को मिल जाता है। काफी बैलेंस साउंड सिग्नेचर आता है, जो Boat के लिए बहुत बड़ी बात है। यूजुअली Boat के ईयरफोन्स बहुत ज्यादा बेस हैवी होते हैं। बेसिकली इसके अंदर हमको एक क्रिस्टल बायोनिक मोड देखने को मिलता है, जिसको बैलेंस मोड Boat वाला कह रहा है, crystal bionic sound powered by very very efficient hi fi DSP. तो वो डीएसपी की वजह से भाई इसका जो साउंड क्वालिटी है बहुत ज्यादा बैलेंस हो जाता है, बहुत ज्यादा अच्छा हो जाता है, जिसकी वजह से अगर आप बैलेंस साउंड लवर हो तो आपको मजा आएगा इसको यूज करने में। अब अगर बात करूं कॉल क्वालिटी की, तो भाई इसके अंदर हमको A I E N C technology देखने को मिल जाती है, मतलब एनवायरमेंटल नॉइस कैंसलेशन। तो इसका मतलब ये होता है कि इसका जो माइक का क्वालिटी है वो बहुत जबरदस्त है एंड जो माइक है ये आसपास की आवाज, जो आपके एनवायरमेंट की आवाज है, उसको कैंसिल करने की कैपेबिलिटी रखता है। अगर मैं आपको इधर पे क्विकली इसका एक वो दिखाऊं डेमो, अभी Guys मैंने फैन चालू कर दिया है तो आपको माइक में फैन की आवाज आ रही होगी, तो Guys अभी जो आप लोग आवाज़ सुन रहे हो ये मेरे मेन माइक्रोफोन से है, बट अब मैं स्विच करता हूँ।
तो देखो Guys, अब ये माइक्रोफोन से आवाज आ रही है, अभी पंखा चालू है यहाँ पर, तो कुछ इस तरह की आवाज पिकअप करता है। एंड बाय the way ये मेरे फोन के अंदर रिकॉर्ड नहीं हो रही है, ये मैंने जिसको कॉल किया है अदर एंड में, मतलब उसके बीच में नेटवर्क वगैरह का भी जो कंप्रेशन आता है वो सब लेके सामने वाले के फोन में रिकॉर्ड हो रही है। तो मतलब सामने वाले को किस तरह की आवाज जाती है, ये ए आई ई एन सी का कमाल है। सामने वाले के फोन में पंखे वगैरह की जो आवाज है उसको कैंसिल आउट करके किस तरह की आवाज आपको देखने को मिल जाती है, सुनने को मिल जाती है सामने वाले को। ये एक डेमो था guys, do let me know आपको कैसा लगा।
सो Guys ये था कॉल क्वालिटी का टेस्ट एंड आपने देखा जैसे भाई बहुत दमदार कॉल क्वालिटी इसके अंदर निकल के आती है। एंड अब बढ़ू बैटरी लाइफ की तरफ, तो भाई यहाँ पर लिटरली माइंड ब्लोइंग चीज किया है Boat वाले ने। भाई 440 एम एच की बैटरी लाइफ देखने को मिलती है एक ईयरफोन के अंदर, जस्ट इमेजिन। Boat कहता है कि आपको 150 आवर्स की बैटरी लाइफ मिलेगी, बहुत ही ज्यादा क्रेजी है, जस्ट थिंक अबाउट it. डेढ़ सौ घंटे की बैटरी लाइफ मिलेगी अगर आप एक बार इसको फुल चार्ज कर लोगे, एक घंटे में फुल चार्ज आता है। उतना ही नहीं, इसके अंदर हमको एक बहुत ही तगड़ी वाली फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है। अगर आप इसको सिर्फ दस मिनट चार्ज करोगे ना तो आपको ये ट्वेंटी फोर आवर्स का प्लेबैक टाइम देगा, जो बहुत ही ज्यादा क्रेजी है। मतलब बेसिकली ऐसा है कि एक बार चार्ज करो फुल और एक हफ्ता डेढ़ हफ्ते की फुर्सत है भाई। तो ये बहुत ज्यादा मतलब मजेदार चीज है। जो हेडेक यूजुअली होता था ना कि बार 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 नेक बैंड को चार्ज करो, वो वाला हिसाब किताब, वो वाला टेंशन जो है वो खत्म हो जाएगा इस नेक बैंड के साथ में, जो मेरे को काफी ज्यादा अच्छा लगा टू बी ऑनेस्ट। बाकी गेमर्स के लिए स्पेशल फीचर हमको इसके अंदर देखने को मिलता है जो है Beast Mode. इसके अंदर जो ये मिडल मल्टी फंक्शनल बटन है, इसको आप तीन बार टैप करोगे तो ये Beast Mode के अंदर एंटर कर जाएगा एंड उसके अंदर आपको 65 मिली सेकेंड्स की लो लेटेंसी देखने को मिल जाती है, जिसमें आप इजीली कैजुअल गेमिंग कर सकते हो, जो काफी अच्छी चीज है। ये एक छोटा सा सैंपल है, देख लो।
सो Guys अभी देखो ये नॉर्मल मोड है। Now let's turn on the beast mode. One two three. So guys अभी Beast Mode ऑन हो चुका है एंड let's see, काफ़ी हद तक जो लेटेंसी है गेमिंग की वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुकी है Guys. वाओ, बहुत कम लेटेंसी हो गई, वेरी नाइस। सो ये था Guys Beast Mode और गेमिंग का टेस्ट।
बाकी I P X five water resistant rating के साथ में आता है, मतलब हल्का फुल्का इसके ऊपर पानी जाता है, स्वेट जाता है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एंड एक बहुत अच्छा फीचर हमको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। बेसिकली ये ब्लूटूथ 5.2 के साथ में आता है, तो डुअल पेयरिंग का सपोर्ट हमको देखने को मिल जाता है। That means आप एक साथ दो फोन्स में कनेक्ट कर सकते हो या फिर एक लैपटॉप और एक फोन के अंदर साथ में ही कनेक्ट कर सकते हो, जो काफी ज्यादा अच्छी चीज लगती है मुझे भाई। Dual pairing is one of the best feature that a neckband should have. अब यूजुअली इंसान लैपटॉप और फोन में काम करता है, ये दोनों में एक साथ कनेक्टेड रहता है। समझ लो मैं कुछ काम कर रहा हूँ लैपटॉप पे, तो इजीली लैपटॉप पे अपना जो गाना वगैरह है वो लैपटॉप पे बजेगा, और अचानक में उनको फोन आता है तो डायरेक्टली फोन पे स्विच हो जाता है बिना कोई मगजमारी के। तो ओवरऑल एक बहुत तगड़ा प्रोडक्ट बनाया है बाय द वे ये सारी चीजें आप लोग सोच रहे हो कि बहुत महंगा प्रोडक्ट होगा, लेकिन नहीं भाई पंद्रह सौ रुपए का है। स्पेशल लॉन्च ऑफर में ये आपको पंद्रह सौ का देखने को मिलेगा। बाद में इसका प्राइस शायद बढ़ भी जाए, बट अभी फिलहाल आपको पंद्रह सौ रुपए में देखने को मिल रहा है। भाई क्रेजी प्रोडक्ट है for sure, I can definitely say you can definitely check out this product यार। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दी है। बाकी इतना ही था, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। And thank you so much for watching this video guys, bye.